Hello everyone, welcome to all of you. तो guys देखिए, हमारा जो टॉपिक चल रहा था इनपुट आउटपुट का, उसमें हम आगे पढ़ेंगे और टाइप देखेंगे, क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। लेकिन उससे पहले हम थोड़ा सा रिवीजन कर लेते हैं कि इनपुट आउटपुट में हमने कल क्या-क्या पढ़ा था। तो देखिए, इनपुट आउटपुट की थ्री टाइप्स हमने पढ़ी थी, जिसमें लेटर बेस्ड होते हैं, नंबर बेस्ड होते हैं और मिक्स सीरीज बेस्ड यहाँ पे क्वेश्चंस आते हैं। ठीक है, लेटर बेस्ड के बारे में हमने यहाँ पे पढ़ा था कि देखिए लेटर बेस्ड जो है उससे इस टाइप के क्वेश्चंस आपके सामने आते हैं, जो कोई भी रैंडमली वर्ड होते हैं उनको क्या करना होता है, रीअरेंज करना होता है, आउटपुट निकालना होता है। ठीक है, नंबर बेस्ड इस तरीके से आते हैं कि या तो डिसेंडिंग ऑर्डर में आ सकते हैं या असेंडिंग ऑर्डर में आ सकते हैं या कोई भी किसी भी तरीके के क्वेश्चंस आ सकते हैं। जब आप प्रैक्टिस करेंगे क्वेश्चंस की तो आप उन क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से कम टाइम में कर पाओगे। ठीक है, लेकिन आपको प्रैक्टिस आपको ही करनी होगी। ओके, अब बात करते हैं कि जो मिक्स सीरीज से क्वेश्चन आते हैं, तो देखिए एग्जाम में ज़्यादातर देखने को मिक्स्ड जो सीरीज से क्वेश्चन, यानी कि जिसमें लेटर बेस भी आते हैं और उसमें नंबर से भी आते हैं, तो उनको मिला के किस तरीके से अरेंज करते हैं, या तो डबल साइडेड अरेंज करते हैं या फिर सिंगल साइडेड अरेंज करते हैं, स्टेप बाय स्टेप। ठीक है, इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। तो इस टाइप से हमने एक क्वेश्चन आपके सामने सोल्व किया था, जो कल लास्ट क्वेश्चन था अपना, जो इसमें दे रखा था बास्केट 83 32 ऑल टर्न और 73 51 नाउ. ठीक है, इस क्वेश्चन को सोल्व करा था हमने और इस क्वेश्चन का फर्स्ट क्वेश्चन हमने सोल्व कर लिया था। अब सेकंड क्वेश्चन में देखते हैं कि क्या पूछा गया है और कि, किस तरह के क्वेश्चन यहाँ पे पूछे जाते हैं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन नंबर टू है और क्वेश्चन नंबर टू का जो इनपुट है वो अलग इनपुट यहाँ पे दिया हुआ है और इसको उसी पैटर्न में अरेंज करना है जो पैटर्न हमने इससे पहले सीखा था। यानी कि सबसे पहले यहाँ पे क्या लिया हुआ था, सबसे बड़ा लेटर लिया गया था, उसके बाद सेकंड स्टेप में सबसे छोटा नंबर दिया गया था। ठीक है, तो उसी तरीके से हम हम इसको क्या करेंगे, अरेंज करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन में आपके सामने है new 22 model 27 pump 3 38 11 और ज्वाइन। इसमें पूछा गया कि ये जो आपके पास दे रखा है इसको पूरा करने में कितने चरण लगे, यानी कितने स्टेप में ये पूरा कंप्लीट आउटपुट निकल के आएगा। ठीक है, अब इसको अरेंज करेंगे। अरेंज आप कीजिए इसको कि सबसे पहले हम सबसे बड़े लेटर को लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए सबसे बड़ा जो लेटर है वो <clears throat> क्या है, पंप है। तो सबसे फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे क्या लेंगे, पंप लेंगे। ठीक है, एक स्टेप में ये आता है। उसके बाद एज इट इज इसको यूँ का यूँ अरेंज कर देंगे। ठीक है, उसके बाद देखिए पहले यहाँ पे हमने क्या लिया, पंप लिया। उसके बाद सारा हमें इसको क्या कर देंगे, यूँ का यूँ अरेंज कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे पंप है और सबसे छोटा यहाँ पे क्या लेंगे, नंबर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए इलेवन आ जाएगा सबसे छोटा। उसके बाद न्यू आएगा और न्यू के बाद जितना भी है वो इसको एज इट इज़ यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद देखिए पंप है, इलेवन है और इलेवन के बाद जो बड़ा लेटर है वो क्या है, पी के बाद कौन सा है, एन है, और एन ऑलरेडी अरेंज है जो ऊपर वाले में अरेंज हो गया। तो अब उसके बाद क्या करेंगे, हम उसके नंबर को अरेंज करेंगे, जो उसके बाद कौन सा नंबर है, ट्वेंटी टू। तो ट्वेंटी टू भी एन के बाद ट्वेंटी टू भी ऑलरेडी अरेंज है। अब ट्वेंटी टू के बाद अब क्या लेंगे, डायरेक्ट क्या उठाएँगे भाई, उसके छोटा वाला, तो मॉडल, तो मॉडल भी यहाँ पे ऑलरेडी अरेंज था ऊपर वाले में। भाई जब हमने एन एन न्यू लिया, ट्वेंटी टू लिया, मॉडल लिया, फिर ट्वेंटी सेवन लिया, तो ये ऊपर ऑलरेडी अरेंज था यहाँ तक, ठीक है। इसी तरीके से इसमें भी अरेंज है, तो जब तक ये मतलब खुद से अरेंज होता है तब तक हमें इसे छेड़ना नहीं है, इसको खुद से अरेंज नहीं करना है, ठीक है। अब जहाँ तक ये अरेंज है वहाँ तक तो इसको अरेंज रखेंगे। उसके बाद देखते हैं भाई यहाँ पे देखिए ट्वेंटी सेवन आ गया। अब ट्वेंटी सेवन के बाद हमें क्या चाहिएगा, ज्वाइन चाहिएगा। भाई अब नम बारी किसकी है, लेटर की है ना, तो ज्वाइन यहाँ पे लास्ट में है, ठीक है। तो इस वाले स्टेप में क्या आ जाएगा, ज्वाइन आ जाएगा, ठीक है। अब नेक्स्ट वाले में आते हैं, नेक्स्ट वाले में आते हैं तो सब ज्वाइन के बाद क्या आएगा, यहाँ पे थर्टी एट आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे जो कंप्लीट स्टेप है वो कितने में कंप्लीट हो रहा है, आपको समझ में आ रहा होगा कि देखिए यहाँ पे जो कंप्लीट स्टेप है वो यहाँ पे फोर स्टेप में ये कंप्लीट जो चरण है वो चार स्टेप में ये कंप्लीट अपना आउटपुट निकाल के दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ इसका जो राइट ऑप्शन है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर फोर, यानी कि ये, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे। देखिए आपके सामने कोई इनपुट दे रखा है और इनपुट में आपको सबसे पहले ये देखना है कि देखिए इसमें कर क्या रखा है। यहाँ पे कोई भी इनपुट आपके सामने है, glass twelve forty two kite light sixty six numbers eleven sixty eight pilot, ठीक है। इनका आपस में कोई लेना देना नहीं है, ये कोई रैंडमली वर्ड है, लेकिन अपन को स्टेप फर्स्ट में चलना है और स्टेप फर्स्ट में हमें देखना है कि यहाँ पे इसको किस तरीके से अरेंज कर रखा है। अरेंज किससे कर रखा है, सबसे पहले इन्होंने सिक्सटी एट को उठाया। अब भाई सिक्सटी एट में ऐसा क्या खास है, सिक्सटी एट को यहाँ पे इन्होंने उठा लिया है, तो सिक्सटी एट को यहाँ पे लिया है। तो देखिए सबसे पहले इनपुट पे जाते हैं और सिक्सटी एट है वो जो सबसे बड़ा नंबर यहाँ पे दिख रहा है, तो सबसे बड़े नंबर को यहाँ पे इन्होंने ले लिया है, यानी कि सिक्सटी एट यहाँ पे आ गया, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे पायलट। अब जो <clears throat> यहाँ पे लिया है इसको क्यों लिया है, यहाँ पे भाई सबसे जो नंबर में सॉरी सबसे ज़्यादा जो लेटर का जो सबसे बड़ा वाला लेटर है वो क्या है, पी है। तो पी को यहाँ पे सिक्सटी एट यानी दो को अरेंज कर रहा है एक साइड में ही, नंबर भी और लेटर भी अरेंज कर दिया। उसके बाद direct glass twelve forty two kites light और जो भी बचे हुए जो नंबर थे और लेटर थे उनको रीअरेंज ऐसे ऐसे कैसे इन्होंने एज इट इज़ रख दिया, ठीक है। अब स्टेप सेकंड में आते हैं और स्टेप सेकंड में यहाँ पे देखिए सिक्सटी, अब यहाँ पे सिक्सटी सिक्स लिया। सिक्सटी सिक्स क्यों लिया, अब सिक्सटी सिक्स इसलिए लिया क्योंकि सिक्सटी एट के जस्ट छोटा नंबर कौन सा है, सिक्सटी सिक्स है। अब और सबसे भाई क्योंकि यहाँ पे इन्होंने उठाया था सिक्सटी एट और पायलट, अब इसके आगे यहाँ पे रखा सिक्स स्टेप सेकंड में सिक्सटी सिक्स और यहाँ पे पी के जस्ट छोटा यहाँ पे जो इनपुट में दिया हुआ था क्या हुआ था भाई, पी के छोटा वाला कौन सा था, जस्ट एन था, यानी नंबर्स था, तो यहाँ पे नंबर को लिया। अब यहाँ पे देखिए नंबर यहाँ पे 66 और नंबर को 68 और पायलट के आगे रखा और जो भी बचे हुए जो लेटर और नंबर थे उनको ऐसे कैसे अरेंज कर दिया, ठीक है। अब उसके बाद जस्ट उसके छोटे, यानी कि आपको समझ में आ रहा है मैं क्या समझाना चाह रही हूँ कि यहाँ पे सबसे पहले क्या उठाया, सबसे बड़ा नंबर, सबसे बड़ा लेटर, उसके बाद उससे जस्ट छोटा वाला नंबर और छोटा वाला लेटर उठाया, इसी तरीके से छोटा वाला नंबर उससे छोटा वाला लेटर यहाँ पे उठाया, यानी 42 और काइट हो गया, 66 यहाँ पे ये नंबर्स और 68 पायलट, और उसके बाद जो भी बचे हुए नंबर थे उनको एज इट इज इन्होंने अरेंज कर दिया। इसी तरीके से पूरे कंप्लीट को करने के बाद ये जो पूरा जो अपना इनपुट था ये पाँच स्टेप में पूरा कंप्लीट आउटपुट निकाल के देता है, ठीक है। तो आपको समझ में आ गया। अब इसी पैटर्न पे आपको नया इनपुट मिलेगा और उस इनपुट से आपको क्या करना होगा, क्वेश्चंस को सोल्व करना होगा। अब यहाँ पे देखिए आपके सामने क्वेश्चन है और क्वेश्चन में दिया हुआ है आपके सामने input 23 height pencil 54 89 veg loop 61 92 और मर्ज, ठीक है। अब इसमें पूछा है कि how many step are required get the final result. इसमें पूछा है कि जो फाइनल रिजल्ट जो अपना आएगा, यानी कि जो लास्ट इनपुट कितने इनपुट में कंप्लीट चरण होते हैं, जो अपने पहले वाले क्वेश्चन में भी किए थे, तो वहीं पूछा है कि how many step are required get the final result. Final result निकालने के लिए कितने स्टेप के हमें रिक्वायर रिक्वायर्ड है, ठीक है। तो इसको हमें सोल्व करना होगा। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, वही स्टेप कि सबसे बड़ा वाला हमें क्या नंबर उठाना है, सबसे बड़ा नंबर कौन सा है, 92 है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 92 आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे 92, उसके बाद जस्ट लेटर लेना, सबसे बड़ा वाला लेटर कौन सा है, यहाँ पे देखिए वेज, यहाँ पे जो डब्लू वाला है वो सबसे क्या है, बड़ा लेटर है। उसके बाद एज इट इज उसको ऐसे कैसे हम लिख देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है कि जो इससे छोटा वाला, यानी कि बाण में, बाण में से छोटा कौन सा है, 89, ठीक है। और फिर जो डब्लू से जस्ट छोटा वाला लेटर कौन सा है यहाँ पे, तो डब्लू से जस्ट छोटा वाला लेटर यहाँ पे है पेंसिल, ठीक है। तो यहाँ पे आ जाएगा पी और यहाँ पे आ जाएगा आपका 92, यहाँ पे आ जाएगा आपका डब्लू और यहाँ पे जो एज इट इज जो बचते हैं उनको आप एज इट इज यहाँ पे लिख दोगे, ठीक है। अब उसके बाद 89 से जस्ट छोटे वाला कौन सा है, 61 है, 61, और पी से जस्ट छोटे वाला कौन सा है, एम है, यानी मर्ज, ठीक है। तो यहाँ पे एम आ जाएगा, 89 आ जाएगा, पी आ जाएगा, 92 आ जाएगा, डब्लू आ जाएगा। इसी तरीके से हम कंप्लीट स्टेप को अरेंज कर लेंगे। अब यहाँ पे देखिए आपके सामने जो मैंने खुद से अरेंज यहाँ पे कर रखा है वो आपके सामने, यानी कि जो टोटल स्टेप फाइनल रिजल्ट आता है वो आता है अपनी स्टेप फाइव फिफ्थ में। तो कंप्लीट स्टेप फाइव में कंप्लीट ये अपना कंप्लीट आउटपुट बन के आ जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option number five is the correct answer of this question. Okay, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कि देखिए किस किस टाइप के क्वेश्चंस जो होते हैं वो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आपसे क्वेश्चन में पूछा गया है कि what is the third element from the left in the step third. अब आपके पास वही इनपुट है, आपके पास एक इनपुट यहाँ पे दिया हुआ था, देखिए इस वाले क्वेश्चन में इनपुट आपके पास दिया हुआ था। अब इसी इनपुट में जो ऊपर आपके सामने इनपुट है ये वाला, इसी इनपुट में आपसे पूछा गया है कि बताइए, बताइए कि यहाँ पे what is the third element from left in step third, कि स्टेप थर्ड में जो लेफ्ट साइड से थर्ड एलिमेंट क्या होगा। अब इस वाले क्वेश्चन को अपन को देखना। अब आपके सामने ये पांच स्टेप अपन ने निकाल लिए थे, अब इस स्टेप थर्ड में पूछा है तो स्टेप थर्ड में यहाँ पे चलते ये अपना हो गया स्टेप थर्ड हो गया। इसमें क्या पूछा है कि स्टेप थर्ड में जो लेफ्ट से थर्ड एलिमेंट है वो क्या होगा। अब स्टेप थर्ड में जो लेफ्ट से थर्ड एलिमेंट यानी कि लेफ्ट क्या है, इस साइड से हम लेफ्ट को काउंट करते हैं तो ये अपना वन हो गया, ये अपना टू हो गया, ये अपना थ्री हो गया, यानी कि जो एटी नाइन है वो अपना क्या हो जाएगा, थर्ड एलिमेंट हो जाएगा लेफ्ट से थर्ड एलिमेंट, ठीक है। तो एटी नाइन हो जाएगा अपना correct answer of this question. समझ में आया? अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और देखते हैं कि जो नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है। क्वेश्चन में है कि which of the these is the second step. यहाँ पे पूछा गया है कि बताइए कि जो अपन ने बाय आउटपुट निकाला है और उसका स्टेप सेकंड है वो कौन सा है। अब आपके सामने निकले हुए पांच स्टेप कंप्लीट हैं, आपने पांच स्टेप अपने निकाले हैं, तो आप अच्छे से बता दोगे कि जो सेकंड स्टेप था वो क्या है। अब सेकंड स्टेप में हमने क्या निकाला था कि भाई सबसे पहले 92 वेज था, फिर 89 पेंसिल यहाँ पे आया था, आपके सामने निकाला था। देखिए यहाँ पे आपके सामने मैं अच्छे से बताती हूँ, ये आपके पास जो सॉल्यूशन है इसमें जो सेकंड स्टेप में देखिए यहाँ पे आपके सामने है एलिमेंट, ठीक है, और सेकंड स्टेप में यहाँ पे देखिए 89 आया था, पेंसिल आया था, 92 वेज आया था, और जो भी बचे हुए एलिमेंट को ऐसे कैसे इन्होंने अरेंज कर रखा था, ठीक है। इसी तरीके से यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो फिफ्थ वाला क्वेश्चन है उसमें पूछा गया है ऑप्शन टू हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा करेक्ट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने क्वेश्चन नंबर सिक्स है। In step six which is the third element to the left of the third element from the right. Question में पूछा गया है कि जो अपना स्टेप फोर्थ है उसमें लेफ्ट साइड से थर्ड एलिमेंट के जो राइट साइड से, यानी राइट साइड के थर्ड एलिमेंट के लेफ्ट साइड थर्ड एलिमेंट कौन सा होगा। अब यहाँ पे लेफ्ट राइट वाली बात है, यदि आपने मेरे पढ़ाए हुए पहले जो अल्फ़ाबेट टेस्ट की जो वीडियो देखी होंगी उसमें मैंने बहुत अच्छे से समझा रहा है कि जो लेफ्ट और राइट से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं तो उनको आप कैसे करोगे। तो भाई मैंने समझाया था कि जो लेफ्ट और लेफ्ट से आता है तो आपको क्या करना है, जो भी आता है, जो भी नंबर जैसे थर्ड एलिमेंट से थर्ड एलिमेंट, उनको क्या करता है, घटाना पड़ता है। अब यहाँ पे लेफ्ट और राइट पूछा जाता है तो क्या आएगा, यहाँ पे प्लस करना होता है, ठीक है। तो यहाँ क्वेश्चन में क्या पूछा गया, लेफ्ट और राइट से पूछा गया, यानी कि हमें क्या करना पड़ेगा, प्लस करना पड़ेगा। अब यहाँ पे राइट फ्रॉम यानी कि थर्ड एलिमेंट फ्रॉम राइट, तो यहाँ पे थ्री है, और यहाँ पे जो लेफ्ट से भी थर्ड, थर्ड एलिमेंट पूछा गया यानी थ्री, यानी सिक्स्थ नंबर आ गया। अब यहाँ से सिक्स्थ नंबर है वो कहाँ से चेक करेंगे, लेफ्ट से चेक करेंगे, third element to the left से, ठीक है।
तो देखते हैं अपना जो स्टेप अपना जो था उसमें चलते हैं, फोर्थ नंबर वाले पे चलते हैं, नंबर वाले फोर्थ पे, और जो लेफ्ट साइड से यहाँ पे सिक्स नंबर पे जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे one two three four five six, यानी जो पेंसिल वर्ड है वो क्या अपना आ रहा है, सिक्स नंबर पे आ रहा है। तो पेंसिल क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। समझ में आया कि जो देखिए इसको अच्छे से समझा करो कि जो भी पढ़ाया जाता है और पहले की जो भी वीडियो पढ़ाई गई है, जैसे कोडिंग डिकोडिंग हो गया आपके सामने, ठीक है, मैंने इनको बहुत अच्छे से पढ़ाया। देखिए कोडिंग डिकोडिंग मैं यहाँ पे पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है, कोडिंग डिकोडिंग पढ़ा चुके हैं, अल्फ़ाबेट टेस्ट अपन पढ़ चुके हैं, और भी दो चार टॉपिक्स जितने भी हैं वो हम यहाँ पे कवर कर चुके हैं। क्लॉक मैंने यहाँ पे पढ़ाया बहुत अच्छे से, जो क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, फिगर जो अपने काउंटिंग फिगर आता है वो हम वहाँ पे पढ़ चुके हैं, किस किस टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, उन पे आप प्रैक्टिस कीजिए। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करेंगे उतने ज़्यादा ही आप उन क्वेश्चंस को कर पाओगे, ठीक है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। जो भी चैप्टर पढ़ाया जा रहा है वो इसलिए पढ़ाए जाते हैं पहले कि भाई बाद के जो भी इस टाइप के जो चैप्टर आए उनमें आप कंफ्यूज ना हो, क्योंकि उनका कहीं ना कहीं जो काम है, कहीं ना कहीं उनकी जो उनमें सीखी हुई चीज़ें हैं वो आगे काम आती हैं, इसलिए वो पहले पढ़ाए जाते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन है और क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे पूछा गया है कि which of the following is the last step. तो लास्ट स्टेप यहाँ पे क्या था भाई, क्योंकि आपने निकाले हैं जितने भी स्टेप थे और उसमें लास्ट स्टेप क्या है वो आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए लास्ट स्टेप यहाँ पे निकाला था और लास्ट स्टेप यहाँ पे देखिए twenty three height, fifty four loop, sixty one merge, eighty nine pencil, ninety two wedge. तो ये अपना क्या था, लास्ट स्टेप था। अब ऑप्शन में देखते हैं कि उस वाले ऑप्शन में कौन सा है। तो देखिए ट्वेंटी थ्री हाइट वाला एक ही ऑप्शन है, फिफ्टी फोर लूप, यानी कि एक बार देखिए यहाँ पे नाइन्टी टू वेज आया था, फिर उसके बाद एटी नाइन पेंसिल लिया था, फिर सिक्सटी वन मर्ज लिया, फिफ्टी फोर लूप, फिर ट्वेंटी थ्री हाइट, यानी कि स्टेप बाय स्टेप इसको हमने सोल्व करा था। तो लास्ट स्टेप जो आउटपुट निकल के आया था वो क्या आया था, ये आया था। तो ऑप्शन टू हो जाएगा इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, क्वेश्चन नंबर एट। और क्वेश्चन नंबर एट में एक नया इनपुट आपके पास, नया क्वेश्चन आपके सामने है और इस क्वेश्चन में आपसे आपके सामने इनपुट दे रखा है, एक आउटपुट जो भी निकाल के दे रखा है, इसको आपको समझना है और आप समझिए, इसको सोल्व कीजिए ताकि आगे वाले क्वेश्चन है वो आप खुद से सोल्व करो। जितना आप खुद से इसको सोल्व करेंगे करेंगे उतना ही आप इसको अच्छे से कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए जो इनपुट यहाँ पे दिया हुआ है आपके सामने, और इनपुट में यहाँ पे आपके सामने वर्ड है ashore two, ashore seven new two email sixteen demand three quite twelve twenty और अर्बन, ठीक है। ये आपके पास कोई रैंडमली वर्ड है, इनको अरेंज कैसे करना है वो आपको सीखना है। स्टेप फर्स्ट में यहाँ पे अशोर को उठा रखा है जो कि यहाँ पे ऑलरेडी है, और फिर यहाँ पे इन्होंने टू को उठाया। अब यहाँ पे टू में क्या खास है भाई, जो टू को इन्होंने उठाया है तो टू में क्या खास है वो आपको क्या करना है, सीखना है, ठीक है। तो टू में देखिए यहाँ पे क्या है, टू यहाँ पे सबसे छोटा नंबर दिख रहा है, आप सबको दिख रहा होगा कि भाई जो टू है वो सबसे छोटा नंबर है, तो यहाँ पे टू उठा लिया। और उसके बाद जो भी देखिए सेवन आ गया, न्यू आ गया, जो भी बचे हुए जो भी नंबर और लेटर थे उनको एज इट इज़ यहाँ पे अरेंज कर दिया, ठीक है। अब आगे क्या कर रखा है, अशोर टू तो यहाँ पे है ही। अब स्टेप सेवन, स्टेप सेकंड में यहाँ पे क्या कर रखा है कि यहाँ पे स्टेप सेकंड में कर रखा है seven new email, sixteen three quit, twenty urban demand और ट्वेल्व, यानी कि जो यहाँ पे देखिए इन्होंने यहाँ पे क्या कर रखा है, अब यहाँ पे आपको समझना है, ये थोड़ा सा क्या डाल दिया इसमें, ट्विस्ट डाल दिया। अब यहाँ पे वोवल और कॉन्सोनेंट डाल दिया यहाँ पे, भाई सबसे पहले स्टेप में यहाँ पे वोवल उठाया और सबसे छोटा वर्ड उठाया। अब यहाँ पे सेकंड स्टेप में क्या किया, लास्ट में जो अपना ये था जो कॉन्सोनेंट था वो उठाया और यहाँ पे ट्वेल्व उठाया, ठीक है। अब वो उठाया कैसे, वो हम सब स्टेप देखते हैं कि भाई किस तरीके से इन्होंने किया, ओके। अब यहाँ पे थर्ड स्टेप में देखें, यहाँ पे इन्होंने क्या किया, और ये आपको सीखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन आते हैं, इतने हलवे क्वेश्चन भी नहीं आते तो इतने ज़्यादा टफ भी नहीं आते कि आप कर ही नहीं पाओ, तो थोड़े मीडियम आते हैं, वो हमें सीखने ही होंगे। यहाँ पे देखिए थर्ड स्टेप में क्या किया है इन्होंने, अश्योर और टू को उठाया, फिर यहाँ पे ईमेल को उठाया, वोवल है भाई, सबसे पहले वोवल में भी अल्फ़ाबेटिक तरीके से इनको ऑर्डर में इनको अरेंज करना होगा। सबसे पहले अश्योर को किया, फिर ईमेल को किया और उसके बाद जो छोटी संख्या थी उसको उठा लिया, ठीक है। अब इसमें डायरेक्ट यूँ का यूँ है। उसके बाद यहाँ पे देखिए अश्योर है, टू है, ईमेल थ्री है और लास्ट में इन्होंने क्या किया, डिमांड ट्वेल्व और यहाँ पे न्यू सिक्सटीन, यानी कि पहले इन्होंने छोटा वाला कॉन्सोनेंट उठाया था, उसके बाद इन्होंने बड़ा वाला, इससे जस्ट बड़ा वाला कॉन्सोनेंट उठा लिया, ठीक है। उसके बाद फोर्थ फिफ्थ स्टेप इन्होंने क्या किया, अशोर टू ईमेल थर्ड और फिर अर्बन सेवन, ठीक है। यहाँ पे इन्होंने अर्बन को उठाया और सेवन को उठाया और उसके बाद इन्होंने क्या किया है, एज इट इज़ जो भी बचे थे उनको एज इट इज़ इन्होंने क्या कर दिया है, रीअरेंज कर रखा है, ठीक है। स्टेप सिक्स में यहाँ पे अशोर टू हो गया, ईमेल थ्री थ्री हो गया, अर्बन सेवन हो गया। उसके बाद देखिए जो क्विट और ट्वेंटी बचा था उनको लास्ट में यहाँ पे उठा के रख दिया है। अब यहाँ पे आपको समझ में आया जो टू थ्री और सेवन थे ये, ये क्या होते हैं, अपने प्राइम नंबर आते हैं, आप सभी को पता है, ठीक है। तो इन्होंने वोवल के साथ इन्होंने रखा और जो बचे हुए जो नंबर थे उनको उन्होंने क्या किया, जो अपने कॉन्सोनेंट थे उनके साथ इनको अरेंज किया। तो समझ में आया कि इसमें क्या कर रखा है। देखिए इसी टाइप के क्वेश्चंस है ना आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, इतने इजी क्वेश्चंस एग्जाम में थोड़े ना पूछे जाएंगे। इसमें आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि सबसे पहले वोवल लिया, वोवल के साथ सबसे छोटा नंबर लिया और लास्ट में उन्होंने उसी तरीके से जो कॉन्सोनेंट उठाया, सबसे छोटा कॉन्सोनेंट उसके साथ नंबर, इस तरीके से उन्होंने क्या किया, अरेंज किया। अब यहाँ पे इस पे बेस आपके सामने क्वेश्चन है, तो देखिए यहाँ पे इनपुट आपके सामने दिया हुआ है। इनपुट या आपके सामने कोई भी randomly egg eleven nineteen apple dog twenty thirteen pen ink twenty five house और ट्वेल्व, ठीक है। क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा है कि how many step are required get the final result, यानी फाइनल रिजल्ट निकालने में कितने स्टेप की रिक्वायर्ड है हमें, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले आपको क्या निकालना है, सबसे पहले आपको वही उठाना है, वोवल उठाना है और सबसे छोटा नंबर उठाना है। सबसे छोटा नंबर कौन सा है वो आपको उठाना है, और वो भी क्या प्राइम नंबर उठाना है, ठीक है भाई। जो नंबर जिसमें ओनली खुद का ही भाग जाए, भाई वो नंबर जिसमें खुद का ही भाग जाए और किसी का भी भाग नहीं जाए, ठीक है, वो उन्होंने उठाया था। अब यहाँ पे एप्पल, एप्पल के साथ यहाँ पे सबसे छोटा नंबर वो जिसमें वो खुद का ही भाग जाए, किसी और का भाग नहीं जाए, तो यहाँ पे शायद इलेवन है। और इसी तरीके से मैंने आपके सामने अरेंज किया है, तो यहाँ पे देखिए आपके सामने ये अरेंज है, एप्पल के साथ यहाँ पे एग है और एज इट इज जो भी बचा हुआ था वो एज इट इज यहाँ पे इन्होंने पुट कर रखा है, ठीक है। उसके बाद सेकंड स्टेप में आते हैं और एप्पल इलेवन और यहाँ पे लास्ट में देखिए कॉन्सोनेंट उठाया और यहाँ पे ट्वेल्व उठाया जिसमें भाग जा सकता है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए थर्ड स्टेप में फिर बारी आती है अपनी वोवल की, जो ऑलरेडी एग तो अपना था ही, लेकिन यहाँ एग के साथ वो वाला उठाना है जिसमें भाग खुद ही का जाए, तो थर्टीन है और थर्टीन को यहाँ पे उठाया और एज इट इज़ यहाँ पे वो पुटअप कर रखें, ठीक है। स्टेप फोर्थ में यहाँ पे नंबर आता है कॉन्सोनेंट का, तो डॉग के बाद यहाँ पे हाउस है जो डॉग के जस्ट यानी डी के बाद एच आता है जो अपने इनपुट में दिया हुआ है, और यहाँ पे ट्वेंटी लिया, ठीक है। स्टेप फिफ्थ में आप फिर बारी आती है किसकी, वोवल की आती है, एप्पल एग और इंक को उठाया, उसके बाद नाइनटीन को उठाया, उसके बाद एज इट इज जो भी बचे हुए थे उनको एज इट इज यहाँ पे पुटअप कर दिया, ठीक है। स्टेप सिक्स में यहाँ पे देखिए apple eleven, egg thirteen, ink nineteen और जो भी डॉग ट्वेल्व, हाउस ट्वेल्व और जो पेन बचा था, जो कॉन्सोनेंट था, उनको यहाँ पे इन्होंने लास्ट में पुटअप कर दिया, ठीक है। तो इससे आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि देखिए यहाँ पे इस तरीके से इनको अरेंज कर रखा है और टोटल जो आउटपुट निकल के आया है वो अपने छः स्टेप में निकल के आया, अपनी मतलब टोटल सिक्स स्टेप थी। तो यहाँ पे जो रिक्वायर्ड थी हमें फाइनल रिजल्ट के लिए वो स्टेप सिक्स तक, तो यहाँ पे ऑप्शन डी है वो हो जाएगा correct answer of this question. समझ में आया? तो है ना बहुत ईजी। इनपुट आउटपुट कोई टफ टॉपिक नहीं है, इसको समझ, समझना चाहिए, एकदम कंसंट्रेट माइंड से आप समझोगे, थोड़ा बहुत भी इधर उधर नहीं जाओ। अब देखो मैं आपसे इतनी कुछ बातें तो करती नहीं हूँ, इतना लाइव जाके भी भाई मैं आपसे बातें करूँ, पढ़ाऊँ कम। अब अपना काम क्या है, एग्जाम सर पे आ रहे तो हमें ना वो सारी चीज़ें घोट के पीनी, वो सारी चीज़ें अपन को करनी है जो एग्जाम में आती है, टाइम क्यों वेस्ट करना है। अब यहाँ पे देखिए इस पे क्वेश्चन पूछा गया है, नेक्स्ट है in step five which is the five, यहाँ पे देखिए फिफ्थ आएगा, थर्ड नहीं आएगा यहाँ पे, सॉरी फिफ्थ आएगा यहाँ पे, आर डी थोड़ा टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। Element to the left of the third element from the right. अब मैंने बताया था राइट और लेफ्ट का कॉन्सेप्ट क्या था, इनको प्लस कर दो, यहाँ पे थर्ड है और फिफ्थ है, इनको ऐड किया कितना आया, आठ आया। अब आठ किधर से हमें चेक करना है, जो फर्स्ट में आपको दिख रहा है fifth element to the left, तो लेफ्ट साइड से हमें एट्थ को देखना है कौन से वाले स्टेप में, फिफ्थ वाले स्टेप में, ठीक है। तो देखते हैं भाई फिफ्थ वाले स्टेप में कौन सा आ रहा है, ठीक है। आपके सामने ये कंप्लीट स्टेप है और कंप्लीट स्टेप में आप देखिए फिफ्थ स्टेप में चलिए, ये आपका फिफ्थ स्टेप है और यहाँ पे एट्थ वाला एलिमेंट देखना है कि क्या है, apple one two Three four five six seven eight, यानी कि जो ट्वेंटी फाइव है वो एट्थ नंबर पे आ रहा है, तो ट्वेंटी फाइव अपना क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा इस क्वेश्चन का right option. Okay, next question की बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। और क्वेश्चन नंबर नाइन में आपके सामने एक नया आपके पास इनपुट है और इस पे क्वेश्चंस आपसे यहाँ पे दे रखे हैं, जो कि ये अपन करेंगे कल। और आज की वीडियो में इतना ही, क्योंकि ये कंसेप्ट थोड़ा सा थोड़ा सा तो वैसा नहीं है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप खुद से, ये मैं आपको होमवर्क में दे रही हूँ, इसको आप खुद से कीजिए, जितना आप खुद से करेंगे उतनी अच्छी प्रैक्टिस होगी। फिर हम कल के वीडियो में इसको अच्छे से करेंगे। तो होप सो आपको ये वाला जो पैटर्न मैंने आज दो क्वेश्चंस कराए हैं और दोनों क्वेश्चंस पे भी मैं कुछ क्वेश्चंस लेके आई थी जो आपको अच्छे से समझाए, तो वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आए होंगे और इसी टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं। लिंक जो टेलीग्राम का है वो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको आप ज्वाइन कर लीजिए ताकि आपको वहाँ पे pdf मिलेगी इसकी इनपुट आउटपुट की, उससे सभी क्वेश्चंस को आप प्रैक्टिस कीजिए ताकि कोई भी क्वेश्चंस को आप स्किप ना करें, अच्छे से कर पाए। क्योंकि देखिए प्रैक्टिस आपको ही करनी होगी, मैं बार-बार हर भी हर क्लास में बोलती हूँ कि देखिए प्रैक्टिस आपको करनी होगी, हम तो आपको ना बस गाइड कर सकते हैं, आपको वो चीज़ें सिखा सकते हैं, थोड़े तरीके से सिखा सकते हैं, क्योंकि आप कहीं भी रुपए दे के पेड़ में सीखोगे, टाइम इतना लेते हैं, छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट ऐसे बताते हैं जैसे आप सेकंड क्लास के बच्चे हो, जैसे आपको पता ही नहीं है, उसमें एक महीना ले लेते हैं, फिर उसके बाद धीरे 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 पढ़ते हैं, उसको बोलते हैं पेड क्लास, जो कि फालतू का है, कुछ भी नहीं होना होता। आप वो सीखिए जो आपको एग्जाम में आ-, तो कम टाइम में किस तरीके से हमें अपने एग्जाम को फाइट करना है, हमें वो चीज़ें कैसे पढ़नी है, वो सब सीखना है, ना कि हमें कुछ भी पढ़ाया जा रहा है। इतना लेंदी उसको मत बनाओ, जितना सिलेबस में हमें उतना ही पढ़ते हैं, ठीक है। तो अब बस आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अच्छे कॉन्सेप्ट के साथ, नेक्स्ट टाइप के साथ, ठीक है। तब तक अपनी ध्यान रखना, अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू कर रखना। टेक केयर, बाय बाय और धन्यवाद।